Hey guys, welcome to my wrestling channel. तो गाइस बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। फर्स्ट वो WrestleMania 40 के स्टेज न्यू लीक्स आए हैं। एंड गाइस क्या Stone Cold Steve Austin and John Cena और तो और हुल्क होगन रिटर्न कर सकते हैं WrestleMania 40 में। एंड गाइस Becky लिंच का कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होने वाला है बहुत जल्दी। एंड रिया रिप्ली ने कुछ रिवील किया है लोगन पॉल के पोस्टकार्ड पॉडकास्ट में। तो वीडियो को लास्ट देना है, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब ताकि कोई भी अपडेट मिस ना कर सको। तो फर्स्ट अपडेट जुड़ी है वो जुड़ी है WrestleMania 40 के STAGE LEAK से। तो ये स्टेज है आप देख सकते हो। एंड इस स्टेज का कुछ नक्शा मतलब आपको याद आ रहा होगा, Wrestlemania एक हुई थी उसके तरीके का लग रहा है, जिसमें स्टिंग और ट्रिपल आई का मैच हुआ था। उस Wrestlemania टाइप का स्टेज थोड़ा बहुत लग रहा है। लेकिन गाइज तो गाइज आप इसमें देख रहे हो कि कैसे स्टेज बनाया जा रहा है। एंड एक्सेल तो लिख दिया गया है, मतलब जो इनके मतलब होते हैं। एंड Wrestlemania के जो मतलब बनाने वाले हैं, जो लिखने वाले Wrestlemania लिखी होती है, उसके भी मतलब कंस्ट्रक्शन वर्किंग हो चुकी है। एंड गाइज इसमें मुझे लगता है घंटा भी यूज़ होगा, क्योंकि जो वो बेल यूज़ हो रही है ना हर मैं मतलब जो ग्राफिक आ रहा है उसमें एक बेल यूज़ हो रही है, तो उसका यूज़ तो होगा। मतलब जो स्टेडियम है पूरा वो बड़ा है। एंड गाइस जो अभी बनेगा ना वो उससे भी बेस्ट होगा। एंड गाइस जो बनाने वाले हैं वो तो बेस्ट बनाएंगे। एंड WrestleMania 40 जो होने वाला है वो नेक्स्ट लेवल होने वाला है। तो देखो गाइस कैसा स्टेडियम होता है। भाई गाइस पिक में तो छोटा लगेगा क्योंकि दिस is a pick, बाकी रियलिटी में जो खड़ा है वहाँ पे उससे मतलब लग सकता है इमेजिनेशनली बड़ा लग सकता है ये स्टेडियम। एंड गाइस अभी पूरा बना नहीं, अभी पूरा बनने के बाद जो निकल के आएगा ना वो नेक्स्ट लेवल होगा, क्योंकि जब पूरा स्टेडियम बन जाएगा, मतलब पूरा मतलब एक स्ट्रक्चर बन जाएगा जहाँ से एंट्रेंस होती है, वो नेक्स्ट लेवल देखने वाला होगा। तो वेट करो कब तक ये होता है। तो गाइस नेक्स्ट अपडेट जुड़ी है वो जुड़ी हमारी Becky लिंच से। तो Becky लिंच ने अभी तक कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं किया एंड दो मंथ रह गए उनके कॉन्ट्रैक्ट को एक्सपायर होने में। तो गाइस उन्होंने मतलब साइन नहीं किया हुआ कॉन्ट्रैक्ट, ये रिपोर्ट आई है उनसे मतलब कि उनका कॉन्ट्रैक्ट दो मंथ के बाद एक्सपायर हो जाएगा। एंड सबसे बड़ी चीज़ ये है कि गाइस Becky लिंच हॉलीवुड में जा सकती हैं। मतलब र्यूमर तो ये भी है कि वो हॉलीवुड में अपना करियर स्टार्ट कर सकती हैं, क्योंकि आपको पता ही है मार्वल में जा सकती है। उनके हस्बैंड ने भी एक मार्वल की मूवी में रोल प्ले किया है। मतलब दोनों ही जा सकते हैं यार, मान के चलो ना सारी ज़िंदगी थोड़ा ना डब्ल्यू में रहेंगे, मतलब एक टाइम तक रहेंगे, पीरियड तक, उसके बाद ये हॉलीवुड में जा सकती हैं। एंड Becky लिंच का तो रूमर है कि वो हॉलीवुड में जा सकती हैं। एंड नेक्स्ट अपडेट जुड़ी गाइस वो जुड़ी है हमारे WrestleMania 40 में रिटर्न्स है। तो गाइस सुबह सुबह मतलब वीडियो डाली है डब्ल्यू ने, ये देख सकते हो, इसमें Stone Cold स्टीव ऑस्टिन की एंट्रेंस दिखाई जा रही है, हुल्क होगन की एंट्रेंस दिखाई जा रही है, इवन हमारे बड़े बड़े जो सेलिब्रेट डब्ल्यू के फॉर्मर स्टार रह चुके हैं उनकी एंट्रेंस दिखाई जा रही है, इवन हार्डी बॉयज़ की भी एंट्रेंस दिखाई जा रही है। तो इससे ये स्पेकुलेट हो रहा है एंड र्यूमर के माने एंड रिपोर्ट की माने ये है कि हुल्क होगन को ला सकती है डब्ल्यू। प्लान चले हुल्क होगन को लाने के, स्टोन कोल्ड को लाने के, इवन गाइस हार्डी बॉयज़, मतलब सबको लाने के प्लान चल रहे हैं। WrestleMania 40 is one of the greatest WrestleMania एवर, मतलब जो बनाने वाली है डब्ल्यू से ग्रेटेस्ट बनाने वाली है WrestleMania 40 को, biggest WrestleMania and greatest WrestleMania, क्योंकि गाइस बड़े बड़े लेजेंड्स आएंगे, बड़े बड़े सुपरस्टार्स आएंगे, तो गाइस ऑब्वियसली हाइप होगी। अब यार रॉक ही आ गए हैं, जब रॉक ही इन्वॉल्व हो चुके स्टोरी में तो भाई पीछे रह कौन गया, जॉन सीना आएंगे। एंड कहा तो यही जा रहा है कि हुल्क होगन को स्टोरी लाइन में इन्वॉल्व करेंगे। एंड कहा ये एक पिक निकल के आई है, आपने देखा होगा Cody Rhodes को मतलब कैसे पीट रहे थे रॉक, तो वो चीज़ इंस्पायर हुई है मिक फॉली एंड रॉक के सेगमेंट से। बहुत टाइम पहले मिक फॉली एंड रॉक का सेगमेंट सेम ऐसे ही था, तो उससे इंस्पिरेशन सी थोड़ी सी ली थी, तो ये फैक्ट है। नेक्स्ट अपडेट जुड़ी गाइस, वो जुड़ी हमारी रिया रिप्ली से। रिया रिप्ली ने कहा कि जैसे मेरा डॉम और मेरा मतलब स्टोरी लाइन बिल्ड हुई पी है, तो सब समझते हैं कि डॉम और मेरे बीच में कुछ है या हमारी कोई पर्सनैलिटी इंडिविजुअल है, तो ऐसा कुछ नहीं होता। हम मतलब जो हमारी रियल लाइफ है उसमें हमारे पार्टनर्स डिफरेंट डिफरेंट हैं। एंड जब बर्डी मैथ्यूज जो है, बड़ी मर्फी, उनकी स्टोरी लाइन चल रही थी हमारी क्या कहते हैं हमारी डॉम की बहन के साथ, एंड उन्होंने किस भी किया था, तो उन्होंने पूछा था पहले, and is a story line, the part of story line, तो ये सारा स्टोरी लाइन का पार्ट होता है। एंड ये स्टोरी लाइन उस लेवल पे जा चुकी है, आपको पता ही होगा किस लेवल पे जा चुके हैं मामी एंड डॉम का करेक्टर एंड बर्डी मैथ्यूज, जो मतलब ये चीज़ें हैं वो नेक्स्ट लेवल पे जा चुकी हैं। इसके कारण ये स्टोरी ऐसी है कि सबको लगता है वो रियल लाइफ पार्टनर है, तो ये उन्होंने रिवील किया। तो गाइस हमारी नेक्स्ट अपडेट जुड़ी गाइस, वो जुड़ी है कोरी ग्रे से। तो कोरी ग्रे ने अनाउंस किया है स्पीड को लेके 3 मिनट मैचेस को, जो जीतेगा ये मैच वो विन करेगा एंड वो जीतेगा न्यू चैंपियन, क्योंकि आपको स्पीड नाम से एक मतलब इंट्रोड्यूस हो रहा है न्यू, तो वो एक्स पे होता है मतलब लाइव। एंड गाइस जो 3 मिनट के अंदर जीतेगा मैच वो बनेगा न्यू स्पीड चैंपियन, मतलब ये कुछ है न्यू चैंपियनशिप इंट्रोड्यूस करने का तरीका। एंड गाइस हमारे नेक्स्ट अपडेट जुड़ी गाइस, वो जुड़ी हुई है हमारे, तो गाइस इस बार की WrestleMania 14 छः छः घंटे की होने वाली है, यानी नाइट 1 भी 6 आवर का होगा, नाइट 2 भी 6 आवर का होगा। ये रिपोर्ट निकल के आई है, 6 our night 1 and night 2, मतलब छः छः बारह ट्वेल्व आवर्स के होंगे, मतलब डे 1 डे 2 दोनों। और ये इनकी मतलब स्पेशल होगी क्योंकि बहुत बड़ा शो होने वाला है, बहुत नेक्स्ट लेवल पे जाने वाला है। एंड आपको पता ही है अब नेक्स्ट लेवल पे चीज़ें जा चुकी हैं तो उसे किस तरह से बनाया जाता है। WrestleMania की हाइप नेक्स्ट लेवल की, and Cody Rhodes and Roman Reigns and Rock and Seth Rollins, ये तो मेजर रोल प्ले करेंगे, CM punk और ड्रू मैकइंटायर ये भी। तो गाइस बाकी अपडेट ये थी, अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। Thank you so much.